Hello my dear students, welcome to Mint Talk India. Today in this video we are going to do the practice questions for your NCERT Class 2 English Unit number 9 lesson The Magic Porridge Pot. इस चैप्टर को हमने बहुत सारे पिक्चर्स के साथ और वर्ड मीनिंग के साथ अच्छे से समझाया है। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा जो पार्ट वन वीडियो है इस चैप्टर का चैप्टर एक्सप्लेनेशन, तो उसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इस पार्ट में हम इस चैप्टर के Question Answers और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वॉवल्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले question number one, where did Tara go one day? एक दिन तारा कहाँ गई थी? Answer, Tara went to the forest one day. जब भी हम आंसर लिखते हैं तो जो भी किसी का नाम होगा उसका स्टार्टिंग वाला लेटर हमेशा कैपिटल में होगा और आंसर हमेशा पास्ट टेंस में होगा। जैसे यहाँ पे गो है तो most of the time it will be in the past tense form. Tara went to the forest one day. Question two है, what did the old woman give Tara? Old woman ने, बूढ़ी औरत ने फॉरेस्ट में तारा को क्या दिया? यहाँ पे गिव है तो हम आंसर में गेव लिखेंगे। The old woman gave Tara one magic pot. और तारा क्योंकि एक लड़की का नाम है इसलिए हमने टी कैपिटल लिखा। Question three, what did the magic pot cook? Magic pot क्या पका रहा था या फिर क्या पकाता था? Answer, the magic pot cooked porridge. यहाँ पे भी हमने कुक का पास्ट टेंस कुक्ड लिख लिया। उसके बाद question, who said do not cook pot? किसने कहा था ऐसा कि पॉट और मत पकाओ? Answer, Tara's mother said do not cook pot. अब यहाँ पे तारा की मम्मा ने कहा था, इसीलिए हमने तारा ऊपर कॉमा और फिर एस लगाया। इस ऊपर कॉमा को हम एपोस्ट्रोफी बोलते हैं, जिसके बारे में आप ऑल डिटेल में अपने हायर क्लासेस में पढ़ेंगे। तारा की मम्मा ने कहा था डू नॉट कुक पॉट। जब भी कोई चीज हम कहते हैं, हमारा मुंह से निकला हुआ कोई भी सेंटेंस, उसे को भी हम ऐसे दोनों साइड में कॉमा लगा के फिर उस अंदर के सेंटेंस को लिखते हैं। क्योंकि यहाँ पे तारा की मम्मी ने ये वाली बात कही थी, इसलिए हमने सिर्फ इतनी सी बात को ऊपर ऐसे इन्वर्टेड कॉमास लगा के लिखा है।
This is the way we write the answer. उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है, why was there so much porridge on the road? रास्ते के ऊपर खूब सारा पॉरिज क्यों था? Answer, there was so much porridge on the road because her mother did not know how to stop the pot from cooking the porridge. रास्ते पे इतना सारा पॉरिज इसलिए था क्योंकि उसकी मम्मा को ये पता नहीं था कि पकते हुए पॉरिज के पॉट को कैसे स्टॉप किया जाए। उसके बाद है लेट्स टॉक। ये सारे क्वेश्चंस आपके बातें करने के लिए। What do you eat for your breakfast? तो अलग-अलग बच्चे अलग-अलग तरीके का ब्रेकफास्ट खाते हैं। जैसे कुछ बच्चे पॉरिज ही खाते हैं, कुछ बच्चे फल खाते हैं, दूध बिस्कुट खाते हैं, ब्रेड सैंडविच खाते हैं या फिर रोटी सब्जी खाते हैं अपने ब्रेकफास्ट में। ब्रेकफास्ट क्या होता है? हमारे सुबह का नाश्ता जो हम early in the morning after our brushing and bathing हम करते हैं। Second question, would you like to eat wheat porridge? क्या तुम भी गेहूं से बनी हुई दलिया खाना पसंद करोगे? अगर आपने नहीं खाया तो जरूर ट्राई कीजिए। Yes I like to eat wheat porridge या फिर yes I would like to eat wheat porridge. उसके बाद question, have you seen any magic? क्या आपने कभी किसी मैजिक को, जादू वाले किसी शो को देखा है? Tell us about it. तो बहुत सारे बच्चे जरूर मेले में गए होंगे और मेले में फंक्शंस में इस तरीके के जादूगर जादू करने का काम करते हैं, हमारे लिए शोज करते हैं। तो आप आंसर लिख सकते हैं ऐसे, yes I have seen a magic in a fair. Fair मतलब मेला। I saw a magician. Magician is a person जो मैजिक दिखाता है। तो I saw a magician turning red flowers into green with his magic trick. अपने जादू का इस्तेमाल करके, ट्रिक करके मैजिशियन ने, जादूगर ने लाल फूलों को ग्रीन कर दिया था। तो इस तरीके की अगर आपने भी कोई जादू देखा है, आप उसका भी आंसर लिख सकते हैं। Then the next question is, what do you call magic in your own language? आप मैजिक को, मैजिक शब्द को अपनी भाषा में क्या बोलते हैं? जैसे हिंदी में हम मैजिक का मतलब जादू बोलते हैं, तो अगर आप किसी और लैंग्वेज के हो तो आपकी भाषा में मैजिक वर्ड को क्या कहा जाता है, हमें वो लिखना है। उसके बाद है हमारे लिए से अलाउड, कुछ राइमिंग वर्ड्स।
राइमिंग वर्ड्स वो होते हैं जो सुनने में एक जैसे लगते हैं, जैसे पॉट, डॉट, कॉट, हॉट। यहाँ पे लास्ट के जो लेटर्स हैं वो हमेशा सेम होते हैं, जैसे यहाँ पे O T, O T, O T, और इन्हीं लेटर्स की वजह से ये सारे शब्द सुनने में एक जैसे लगते हैं। उसके बाद ये देखिए C A U G H T caught, B O U G H T bought, T A U G H T taught, F O U G H T fought. यहाँ पे भी लास्ट के सभी वर्ड्स में जी एच टी है और इसीलिए ये चारों वर्ड्स हैं rhyming words. Then the next set of words are cook, hook, book, took. यहाँ पे भी double O K, double O K, double O K, double O K, last letter same है। और उसके बाद है boon, soon, moon, spoon. These all are rhyming words. Next we are going to learn vowels. Vowels क्या होते हैं? आपने अपने इंग्लिश अल्फाबेट्स में ए टू जेड सारे अल्फाबेट्स पढ़े हैं। उन सभी अल्फाबेट्स में से कुछ अल्फाबेट्स जैसे ए, ई, आई, ओ, यू, इन्हीं पांच लेटर्स को कहा जाता है वॉवल्स। और बाकी लेटर्स को क्या कहते हैं? बाकी लेटर्स को कहा जाता है कॉन्सोनेंट्स, जैसे B, C, D, F, G, H, J, K, L, M और बाकी के जितने भी लेटर्स बचते हैं। अब वॉवल्स और कॉन्सोनेंट्स में हम अलग-अलग क्या देखते हैं? हम अलग-अलग ये देखते हैं कि कोई भी शब्द अगर वॉवल से शुरू होता है, फॉर एग्जाम्पल ए फॉर, हमने क्या पढ़ा है बचपन से, ए फॉर एप्पल पढ़ा है, तो एप्पल के सामने अगर हमें एक सेंटेंस भरना है और एप्पल के सामने फिल इन द ब्लैंक है, हम एप्पल के सामने क्या लिखते हैं? ए एन एन लिखते हैं। We will say an apple. वैसे ही अगर ई जी जी एग है आपके पास और उसके सामने फिल इन द ब्लैंक्स है, क्योंकि ई एक वॉवल है, आप लिखेंगे एन एग। वैसे ही ओ फॉर ऑरेंज, ऑरेंज के सामने fill in the blanks, O क्योंकि एक वॉवल है, हम ओ के सामने लिखेंगे एन ऑरेंज। वैसे ही मान लीजिए यू फॉर अम्ब्रेला, अम्ब्रेला के सामने भी एक ब्लैंक है, यहाँ पे आप क्या लिखेंगे? यू क्योंकि एक वॉवल है, हम लिखेंगे एन अम्ब्रेला। और कॉन्सोनेंट्स कैसे अलग है? For example B, B for हमने बॉल पढ़ा है और बॉल के सामने अगर फिल इन द ब्लैंक है, हम क्या लिखेंगे? कॉन्सोनेंट्स के सामने हम लिखते हैं ए।
A ball, a cat, a dog, a frog, a gun, a hat, a jug. इस तरीके से हम कॉन्सोनेंट्स के सामने लिखते हैं। तो इन्हीं चीज को फॉलो करते हुए हमें यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स करना है। Now let's read. Fill in the blanks with a, an और the in the following given few lines. A और एन के बारे में तो मैंने बता दिया। ए आप कहाँ लिखेंगे? सभी कॉन्सोनेंट्स के सामने हम लिखेंगे ए। एन लिखेंगे हम सभी वॉवल्स के सामने और द लिखेंगे हम किसी भी पर्टिकुलर थिंग के सामने। जैसे कोई भी फिक्स्ड चीज, हम सिर्फ उसी चीज के बारे में बात कर रहे हैं, सिर्फ उसके सामने। तो एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे once there was dash beautiful garden. एक बार एक खूबसूरत सा बगीचा था। एक खूबसूरत बगीचा, तो यहाँ पे हम अ लिखेंगे, अ ब्यूटीफुल गार्डन। वैसे भी बी एक कॉन्सोनेंट है, हम किसी भी बगीचे के बारे में बात कर सकते हैं यहाँ पे, है ना। लेकिन हम जिस बगीचे के बारे में बात कर रहे हैं, जहां पे मैं ना शाम को गई थी, उस बगीचे में क्या है? उस बगीचे में dash garden had dash apple tree, और यहाँ पे मुझे ऑरेंज ट्री नजर आ रहा है और यहाँ पे गुआवा ट्री नजर आ रहा है। उस गार्डन में, मतलब हम एक कोई फिक्स्ड गार्डन की बात कर रहे हैं ना, तो ऐसे कोई भी फिक्स्ड गार्डन की बात अगर हम करते हैं कि हाँ हाँ वही वाला वही वाला उस गार्डन में, तो वो जो उस है ना, उसके सामने हम इंग्लिश में लगाते हैं द। अब टी कैपिटल इसलिए लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे देखिए फुल स्टॉप है, फुल स्टॉप के बाद नेक्स्ट वाला जो सेंटेंस होगा वो हमेशा कैपिटल से होगा। The garden had dash apple tree, उस गार्डन में था एक apple tree. A for apple, A एक वॉवल है, इसीलिए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, an apple tree. Dash orange tree, यहाँ पे ओ भी वॉवल है, इसीलिए हम लिखेंगे an orange tree. And dash guava tree, अब गुआवा जी फॉर गुआवा, इसीलिए ये एक कॉन्सोनेंट है और हम इसे लिखेंगे अ गुआवा ट्री। आपको डिफरेंस समझ में आया? Once there was a beautiful garden, the garden had an apple tree, an orange tree and a guava tree.
अब उसी गार्डन की बात हम यहाँ पे आगे बढ़ा रहे हैं, उसी गार्डन के बारे में, तो इसलिए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, in dash garden, in the garden. अब यहाँ पे टी मैंने स्मॉल लिख लिया क्योंकि ये स्टार्टिंग ऑफ द सेंटेंस नहीं है, ये बीच में आया है। आई कैपिटल है क्योंकि आई से हम सेंटेंस स्टार्ट कर रहे हैं। In the garden lived dash big giant. उस गार्डन में रहता था एक बड़ा सा जायंट। जायंट कौन होता है? जो हम जैसे आम इंसानों से बहुत लंबा चौड़ा विशाल होता है, ह्यूज होता है, बहुत बिग होता है। तो बी क्योंकि एक कॉन्सोनेंट है, हम क्या लिखेंगे? अ लिखेंगे। एक है ना, एक बड़ा सा giant. In the garden lived a big giant. उसके बाद यहाँ पे है फुल स्टॉप। फुल स्टॉप के बाद हम कैपिटल में लिखेंगे dash giant did not like children. अब ये वाले जायंट की ही हम बात कर रहे हैं। ये जो जायंट है ये पर्टिकुलर जायंट है, इसीलिए हम लिखेंगे द, टी कैपिटल के साथ। The giant did not like children to play in dash garden. कि उसी गार्डन में अगर बच्चे खेलने आते थे तो जायंट को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। He did not like children. तो हम यहाँ पे लिखेंगे the, the giant did not like children to play in the garden. उसके बाद है यहाँ पे फुल स्टॉप, फिर से starting of the sentence, the giant used to eat dash fruit every day. The giant used to eat, F consonant है, अ फ्रूट एवरी डे, एक एक दिन में वो एक एक फल खाता था। The giant used to eat a fruit every day from the garden, but he did not share these. लेकिन वो इन फलों को शेयर नहीं करता था, बांटता नहीं था बच्चों के साथ। Did not share these, these मतलब फल, with the children. The children क्योंकि इन्हीं बच्चों की तो हम बात कर रहे हैं, पर्टिकुलर बच्चे जो उस गार्डन में खेलने आते थे, इन्हीं बच्चों के साथ ये जायंट शेयर नहीं करता था, इसलिए हम लिखेंगे the children. So his garden dried up, इसीलिए उसका जो गार्डन था वो पूरा सूख गया। I hope you have understood. चलिए आगे बढ़ते हैं। Word building. Look at the letters given below and make words starting with them. K से स्टार्ट होने वाला एक वर्ड जो 1 2 3 4, 4 लेटर्स का हो, जैसे के आई एन डी, क्या बन गया? काइंड।
काइंड मतलब बहुत ही अच्छा। Then the next word starts with P. P, P से हम फोर लेटर वाला वर्ड लिखेंगे P O U R, pour. Pour मतलब किसी चीज को डालना। जे से लिखते हैं J U M P, jump मतलब कूदना। टी से लिखते हैं T E S T, test, कोई भी चीज का एग्जाम होना, जैसे टेस्ट होना, यूनिट टेस्ट होना। उसके बाद है एम, ये तो बहुत ही इजी है, M double O N, moon. उसके बाद है आपके लिए एक पॉरिज बनाने की recipe. Your mother makes delicious porridge, बहुत ही स्वादिष्ट पॉरिज बनाती है आपकी mummy. Would you also like to learn? क्या आप भी सीखना चाहेंगे कि ये कैसे बनता है? Ask your mother and any older person to help you. उसके लिए आपको दूध चाहिए, पॉरिज चाहिए और चीनी चाहिए। गरम दूध लेना है, उसमें हमें कुक्ड पॉरिज को डालना है, उसके बाद चीनी डालना है और फिर खाना है। Repeat this recipe in your language to the class. अब आप अपने ही भाषा में इन्हीं सभी तीन स्टेप्स को अपने क्लास में बोलकर सुनाइए। Next are balloons. It's your friend's birthday. आपके सबसे अच्छे फ्रेंड का बर्थडे है आज। You are presenting a bunch of balloons. आप उसे बलून्स का एक गुच्छा, बंच क्या होता है? एक ऐसा गुच्छा जिसमें बहुत सारे चीजें हो, और इस बंच में क्या है? इन बस बंच में है गुब्बारे, बहुत सारे गुब्बारों का एक बंच हम अपने दोस्त को दे रहे हैं। To decorate in her party, उसके बर्थडे पार्टी में डेकोरेशन करने के लिए, सजाने के लिए। These balloons are your friendship balloons. You have to choose a name for each from the box and colour them. आपको इन सभी बलून्स को कलर करना है और सभी बलून्स में नाम लिखना है। क्या नाम लिखना है? आपका कौन सा फ्रेंड केयरिंग है, केयरिंग मतलब सबकी देखभाल करता है, हेल्पफुल है, हमेशा मदद करता है, शेयरिंग है, अपनी चीजों को शेयर करता है, फॉरगिविंग है कि अगर गलती से आपने उसका कुछ मजाक कर दिया है, आपने सॉरी बोल दिया तो उसने आपको माफ कर दिया हो, काइंड है, बहुत ही अच्छा है, ट्रूथफुल है, हमेशा सच बोलता है, फ्रेंडली है, जो सबके साथ बहुत जल्दी दोस्त बना लेता है। तो आपके बेस्ट फ्रेंड में इन सभी में से कौन-कौन से गुण मौजूद हैं, आपको उन सभी क्वालिटीज का नाम यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स में लिखना है और अपने फ्रेंड के लिए ये बलून बनाना है। Would you like to tell the class a story about any one of these balloons? क्या आप केयरिंग के बारे में, हेल्पफुल के बारे में, अपने फ्रेंड के फॉरगिविंग होने के बारे में, फ्रेंडली, ट्रूथफुल, काइंड या फिर शेयरिंग होने के बारे में कोई स्टोरी बताना चाहेंगे अपने पूरे क्लास को, तो वो भी आप यहाँ पे बता सकते हैं।
उसके बाद हम पढ़ेंगे लविंग ग्रैंडफादर, दादाजी के बारे में एक कहानी। यहाँ पे ये लड़की बोल रही है, ever since grandpa fell down and sprained his arm he has changed. कि जब से दादाजी गिर गए फिसल के और उनके हाथ में स्प्रेन हो गया, मतलब बहुत जोर का दर्द हुआ, तो उससे उसके बाद दादाजी बहुत ही बदल गए। कैसे बदल गए? यहाँ पे ये लड़का बोल रहा है, he has became very quiet. वो बहुत ही चुपचाप रहने लगे हैं। पहले वो बहुत बोलते थे, अभी वो चुपचाप रहने लगे हैं, इसलिए बदल गए हैं। He does not even speak to us. वो हमारे साथ भी बहुत कम बातें करते हैं। उसके बाद ये लड़की बोलती है, he keeps sleeping the whole day. पूरा दिन, होल मतलब पूरा, पूरा दिन दादाजी सोते ही रहते हैं। He is very sad. वो बहुत दुखी भी है। तब ये लड़का बोलता है, he does not even go out. आजकल तो दादाजी बाहर जाते ही नहीं। फिर ये लड़की बोलती है, grandpa loved to go for walks. Grandpa को वॉकिंग पे जाना बहुत अच्छा लगता था। He loved to do his exercise. और उन्हें अपने एक्सरसाइजेस करने में भी बहुत अच्छा लगता था। तो वहां पे ये लड़का बोलता है कि we must try to make him go for a walk with us. हमें बिल्कुल बिल्कुल ऐसी कोशिश करनी चाहिए कि चलिए दादाजी हमारे साथ थोड़ा वॉकिंग करने चलिए। And do some exercise in the park. और फिर पार्क में जाके दादाजी को एक्सरसाइज करवाना चाहिए। पार्क में जाने के बाद इस लड़की को दादाजी के तीन दोस्त नजर आए। लड़की ने बोला, I can see grandpa's friends. मैं ग्रैंडपा के दोस्तों को देख रही हूँ। Let us talk to them. चलिए ग्रैंडपा उन सबके साथ बातें करते हैं। तो बच्चे ने भी क्या बोला, grandpa your friends are here. अब तो आपके फ्रेंड्स यहीं पे हैं। टॉक टू देम, उनके साथ बातें कीजिए। वाइल वी प्ले, जब तक कि हम थोड़ा खेल लेते हैं। They have missed you. आपके दोस्तों ने भी आपको खूब मिस किया था। और फिर ग्रैंडपा को दोस्तों के साथ बातें करके बहुत अच्छा लगा। उन्होंने बच्चों को थैंक यू बोला। Thank you my children for taking me out in the fresh air. मुझे खुली हवा में लेके जाने के लिए thank you. It's been a long time, बहुत लंबा समय हो गया था। I have been with my friends और फॉर अ वॉक, कि मैं अपने दोस्तों से मिला था या फिर मैं ऐसे वॉकिंग के लिए निकला था।
अब इस स्टोरी के ऊपर हमें इन क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। Read the picture story and then tick the right answer. Question number 1, grandfather sprained his leg, back या फिर आर्म। ग्रैंडपा के बॉडी के किस पार्ट में जोर का दर्द हुआ था? आर्म की, हाथ की। Grandpa loved doing something. Grandpa को बहुत ज्यादा अच्छा लगता था क्या? ईटिंग, खाना खाना, वॉकिंग या फिर स्लीपिंग। ग्रैंडफादर को वॉकिंग करना बहुत अच्छा लगता था। थर्ड है ग्रैंडफादर मिस्ड। ग्रैंडफादर सबसे ज्यादा क्या मिस करते थे? किस चीज को? खाने को, बुक्स को या फिर एक्सरसाइज को? वो एक्सरसाइज करना मिस करते थे क्योंकि हाथ जब टूट गया था तो डॉक्टर ने बेड रेस्ट बोल दिया था और वो हिल डुल भी नहीं पाते थे और एक्सरसाइज भी नहीं कर पाते थे, नहीं कर पाते थे, इसलिए वो मिस करते थे उस चीज को। Then the next question is before and after. Before मतलब पहले, आफ्टर मतलब बाद में। पहले क्या होता था? Grandfather used to go for walks, वो वॉकिंग के लिए जाते थे। और अब क्या होता है? Now, now he keep sleeping, अब तो वो सोते ही रहते हैं। पहले क्या होता था? ग्रैंडफादर यूज्ड टू टॉक, पहले ग्रैंडफादर बहुत बात किया करते थे बच्चों के साथ, सबके साथ। और अब क्या करते हैं? Now he, now he is quiet, Q U I E T, quiet. पहले क्या होता था? ग्रैंडफादर मेट मेनी फ्रेंड्स, अपने बहुत सारे दोस्तों से मिलते थे। और अब क्या होता है? Now he does not even, E V E N, even go out. ये सारे सेंटेंसेस आपको अपने स्टोरी से ही मिल जाएंगे। Now he does not even go out, अभी तो वो बाहर ही नहीं जाते। डिफरेंस देखा, जो पहले होता था उसमें हमने यहाँ पे पास्ट टेंस का यूज किया है, यूज्ड, यहाँ पे भी यूज्ड। ये है मेट, मेट किसका पास्ट टेंस है? M double E T, meet का पास्ट टेंस है, क्योंकि ये पहले की बात है, हो चुकी है। और अभी की बात जो हम लिख रहे हैं वो हमेशा प्रेजेंट टेंस में। Now he keeps sleeping, now he is quiet, now he does not even go out. Go है present tense. And then the last is practice writing cursive handwriting. A pen and a hen. Writing cursive A like this, उसके बाद P E N pen, A N D and a H E N hen.
A pen and a hen. And that was the last question of your textbook and the end of the chapter. If you have any question, you can ask me in the comment box. हम मिलेंगे बहुत ही जल्दी हमारे यूनिट 10 पोएम के साथ. Till then, thank you very much and God bless you all.
Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos.